दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. सरकार बहुत बुरी तरह फंस गई है मणिपुर के मुद्दे को लेकर। शुरू में झुठलाने की कोशिश की गई थी, देश के समक्ष गलत बयानी भी की गई, बार-बार जिम्मेदार और दोषी मणिपुर की सरकार को, मुख्यमंत्री को बचाने की कोशिश की गई, लेकिन अब सारे भेद, सभी भेद खुल गए हैं और ये चीजें बिल्कुल ठोस रूप से अखबारों की खबरों के जरिए सामने आ गई हैं, खासकर नॉर्थ ईस्ट के अखबार और अंग्रेजी के वे अखबार जो देश के अलग-अलग कोने में छपते हैं, जो लेटेस्ट खबरें आई हैं, जो सोशल मीडिया पे तूफान मचा हुआ है और खासकर नॉर्थ ईस्ट में एक्टिव जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, जो यूट्यूबर्स है, वीडियो बनाने वाले लोग हैं, उनसे कि पूरे के पूरे मामले को ढकने तोपने की झूठी और नापाक कोशिश की गई। सरकार की हॉबनॉबिंग के बगैर, सरकारी संरक्षण के बगैर, मणिपुर सरकार की बात कर रहा हूं मैं, इतना बड़ा हादसा महीने दो महीने तक लगातार जारी और अभी भी खत्म नहीं हुआ है, ये हो ही नहीं सकता था। एक ही राज्य में रहने वाले एक कम्युनिटी के लोग, एक कम्युनिटी में भी दो दो जो उनके मिलिशिया ग्रुप हैं, इनकी अगुवाई में होने वाली हिंसा, उपद्रव, बलात्कार, आगजनी, बम विस्फोट, बंदूकें जो चलाई गईं, इस तरह की घटना बगैर स्टेट पैटर्नेज के, एडमिनिस्ट्रेटिव पैटर्नेज के संभव ही नहीं। और यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह बात पुलिस विभाग के बड़े एक्सपर्ट्स कह रहे हैं जो रिटायर्ड अफसर हैं, कि इस तरह के हादसे, इस तरह का घटना बिल्कुल हो ही नहीं सकती अगर स्टेट न चाहे। लेकिन दोस्तों सब कुछ हुआ और कांगपोकपी जिले की जो घटना है 4 मई की है, 18 मई को थाने में शिकायत दर्ज हुई उसकी, लेकिन इतने भयानक कांड का एफआईआर पुलिस ने 21 जून को दर्ज किया। घटना के कुल 48 दिनों बाद एफआईआर, जबकि 4 जून को स्थानीय स्तर पर इस घटना को लेकर दोस्तों उसी इलाके में, आसपास के इलाके में काफी कुछ लोगों को मालूम हो गया था। कहने वाले तो यह भी कहते हैं कि कुछ जगह छपा भी था। अब देखिए इस बीच क्या-क्या हुआ।
इंटरनेट शटडाउन, सबसे बड़ी बात जो हुई है इंटरनेट शटडाउन। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि इंटरनेट शटडाउन का क्या मतलब है, उससे क्या फर्क पड़ा, वो तो जरूरी था, नहीं तो अफवाहें उड़ाई जाती। ये मैं मानता हूं, अफवाहें भी उड़ाई जाती हैं, लेकिन यह भी सच है कि सूचनाएं बाहर भी आती हैं, खबरें जो दबाई जाती हैं मेन स्ट्रीम मीडिया में, और हमारे इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में आज के दौर में जब मेन स्ट्रीम मीडिया में आमतौर पे, आमतौर पे मैं कह रहा हूं, एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहा हूं, वही बातें छपती हैं ज्यादातर, वही बातें दिखाई जाती हैं जो सत्ता को पसंद हो, या सत्ता कम से कम जिसको नापसंद करे वो तो हरगिज नहीं। अब आप देखिए, जिस वक्त मणिपुर का मामला संसद से सड़क तक छाया हुआ है, उस वक्त, उसी वक्त सीमा हैदर और सचिन के मामले को लेकर टेलीविजन के चैनलों पे एक से एक खबरें चलाई जा रही हैं, घंटों सुबह से लेकर रात तक। क्यों? क्योंकि डाइवर्ट कर दिया जाए। जिस इशू को लेकर भारत के अमेरिका में बात हो रही है, अमेरिका के बड़े पदाधिकारी कह रहे हैं कि भारत को हमारी कोई जरूरत हो सहायता की तो बताए, जिसको लेकर यूरोपियन पार्लियामेंट में, और वो भी फ्रांस में जब हमारे प्रधानमंत्री दौरे पर थे, उस वक्त फ्रांस के ही एक शहर में पार्लियामेंट सेशन चल रहा था यूरोपियन पार्लियामेंट का, और वहां यह मुद्दा उठा। बड़ी यहां पर नाराजगी जाहिर की गई कि देश के आंतरिक मुद्दे को बाहर क्यों उठाया, उठा, उठाया जा रहा है। लेकिन अब तो ऋषि सुनक जी जो प्रधानमंत्री है ब्रिटेन के, उनकी मौजूदगी में जो हमारे ब्रिटेन की जो I mean House of Commons है, वहां पे बाकायदे यह मसला उठा अभी दो दिन पहले। आप क्या कहेंगे? देश विदेश में इसकी चर्चा है, दुनिया के तमाम बड़े अखबार, टेलीविजन चैनल, सब जगह मणिपुर चल रहा है, लेकिन अपने देश के टेलीविजन चैनलों पर दो ढाई महीने के बीच में मणिपुर पर क्या चला, क्या दिखाया गया, क्या डिस्कस किया गया, क्या खबरें परोसी गई, आप कल्पना कर सकते हैं। अगर टेलीविजन चैनलों के रिपोर्टरों ने, मैं दावे के साथ कहता हूं कि मणिपुर के उपद्रवग्रस्त इलाकों में रिस्क लेकर, जैसे वो चले जाते हैं यूक्रेन, वो चले जाते हैं न जाने कहां कहां, अगर उस तरह जा करके और रिपोर्टिंग करने की कोशिश की होती तो उपद्रवकारी जो तत्व हैं, जो हिंसक एलिमेंट हैं, जो गुंडागर्दी पर उतारू हैं, जो बलात्कार, आगजनी, लूट और हत्या का तांडव कर रहे हैं, उनकी हैसियत इतनी नहीं बढ़ती क्योंकि वे सारे के सारे लोग सरकारी प्रोटेक्शन, सरकारी पैट्रोनेज या किसी न किसी बड़ी ताकत के पैट्रोनेज से ही ये सब कर रहे थे। तो अगर मीडिया वहाँ उपस्थित होता, सूचनाएँ अगर बाहर आती, तो दबाव पड़ता सत्ता पर, सरकार पर, प्रशासन पर कि वैसा हरगिज ना होने दे। और इस, इस तरह इतने बड़े पैमाने पर हिंसा नहीं होती अगर रिपोर्ट शुरू से ही मणिपुर को सही ढंग से किया गया होता। लेकिन जहाँ पर मीडिया फेल करता है, जहाँ सूचना का प्रवाह रुक जाता है, वहाँ इस तरह के मामले में दमन का रास्ता खुल जाता है, उत्पीड़न का जो दरवाजा है और ज्यादा चौड़ा हो जाता है। दोस्तों, यह भी मीडिया का भी एक फेल्योर है, स्टेट का फेल्योर तो सबसे बड़ा है, राज्य सरकार का फेल्योर तो सबसे बड़ा है, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया के बारे में भी जरूर मैं ये बात कहूँगा कि उसने भी अपना रोल अदा नहीं किया। और जब ये वीडियो सामने आया तब सरकार सकते में आ गई। देश के प्रधानमंत्री जो सतहत्तर अठहत्तर दिन बोले ही नहीं, बिल्कुल खामोश रहे, दुनिया भर घूम आए, लेकिन उन्होंने कहीं भी ये टिप्पणी नहीं की। उस वक्त भी नहीं टिप्पणी की जब यूरोपियन यूनियन में चर्चा चली। लेकिन वीडियो के सामने आने के बाद प्रधानमंत्री मजबूर हो गए बोलने के लिए। संसद में वो बोलते ज्यादा बेहतर होता, लेकिन संसद की सीढ़ियों पर बाहर उन्होंने कमेंट किया, और वो भी कमेंट ऐसा था जिस पर विपक्ष से लेकर और स्वतंत्र टिप्पणीकार रोष प्रकट कर रहे हैं। उन्होंने मणिपुर के मसले को जनरलाइज करने की कोशिश कर दी। इतने बड़ी स्थिति जो पैदा हुई है मणिपुर में, उसको जनरलाइज किया और छत्तीसगढ़ से लेकर राजस्थान तक के तुलना कर दी। लेकिन बहरहाल उन्होंने पहली दफा अपना मुँह खोला मणिपुर के इशू को लेकर। क्यों? क्योंकि वीडियो का मसला सामने आ गया, वीडियो ने तथ्य को उजागर कर दिया। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि इस मामले में मेन स्ट्रीम मीडिया भी फेल किया है। और अब आप देखिए उसके बीच में क्या-क्या हुआ। 27 मई को आर्मी चीफ मनोज पांडे भी मणिपुर गए थे। 29 मई को अमित शाह जी 4 दिनों के दौरे पर देश के जो गृह मंत्री हैं वो गए थे। 16 जून को दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा जी के यहां रिपोर्ट दर्ज कराई गई, कंप्लेन किया गया इस पूरे मामले का, लेकिन शर्मा जी ने कुछ नहीं किया, रेखा शर्मा जी ने कुछ नहीं किया। अब पत्रकार उनको जब घेर रहे हैं, उनसे पूछ रहे हैं कि आखिर उनके यहां हत्या, बलात्कार, इस तरह की तमाम जो महिलाओं पर जो उत्पीड़न हुआ उसकी रिपोर्ट्स गई हैं, शिकायतें दर्ज कराई गई हैं, फिर उन्होंने कॉग्निजेंस क्यों नहीं उनको लिया? उन्होंने स्वतः संज्ञान में संज्ञान में लेकर उन्होंने कोई टीम क्यों नहीं भेजी? तो उन्होंने कहा कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जो मणिपुर के हैं, मुख्यमंत्री, सरकार, सबको उन्होंने रिफर कर दिया था, लेकिन चूंकि जनरल कैटेगरी के कंप्लेन थे इसलिए हमने और कोई कदम नहीं उठाया। अब मैं समझता हूं कि महिला आयोग जो देश का है, राष्ट्रीय महिला आयोग, उसके चीफ का यह बयान मणिपुर पर उसकी उदासीनता ही नहीं बल्कि मणिपुर का सच देश और समाज के समक्ष न आए, कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि सबकी मिलीभगत है। फिर मुख्यमंत्री ने क्या किया? मुख्यमंत्री को इसका मतलब कि सब कुछ मालूम था। अब रेखा शर्मा जी के बयान को ही अगर आप देखें, जो उन्होंने इस वीडियो के सामने आने के बाद कह दिया कि उन्होंने तो सरकार को भेज दिया था लेटर, तो फिर chief minister N Biren Singh ने क्यों नहीं कदम उठाया? तो ये कहना कि ये जानकारी लोगों के लोगों को नहीं थी, एफआईआर तो पहले दर्ज किया गया था और उसके पहले कंप्लेन दर्ज किया गया था, जिसको जीरो एफआईआर कहते हैं, कहीं भी किया जा सकता है, कोई जरूरी नहीं कि स्पेसिफिक उसी हलके में किया जाए जहां घटना घटी है। तो अगर कंप्लेन दर्ज कराया गया था तो पुलिस क्या कर रही थी? डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस से लेकर एसएसपी क्या कर रहे थे? इसका मतलब दोस्तों यह है कि सरकार जानबूझकर हत्या, लूट, बलात्कार, आगजनी के जो मसले हैं उनको खबरों से दबा रही थी। देश के समक्ष वो चीजें न आ पाए, इनकी जुगत बना रही थी, भिड़ा रही थी। और यह महज संयोग नहीं है दोस्तों कि National Federation of Indian Women की स्वतंत्र जांच कमेटी, जो राष्ट्रीय फेडरेशन है महिलाओं के आ, महिलाओं का, उसकी एक स्वतंत्र जांच कमेटी 28 जून से 1 जुलाई के बीच में वो मणिपुर में गई और 8 जुलाई को मणिपुर पुलिस ने कमेटी के सदस्यों एन्नी राजा, निशा सिद्धू और उसकी जो वकील थी उस कमेटी में दीक्षा द्विवेदी, इनके खिलाफ इम्फाल में केस कर दिया। क्यों केस किया? कि ये क्यों आई यहां, इन्होंने जांच क्यों की, पड़ताल क्यों की यहां के हालात की। और एफआईआर किन्हीं एस लाइबेन सिंह ने दर्ज कराया था। अब यह भी आश्चर्यजनक बात है कि अगर सरकार स्वयं जांच नहीं कराती, तथ्यों को सामने नहीं लाती, तथ्य आने के बाद कार्रवाई नहीं होती, तो जो महिलाएं जांच करने के लिए वहां गईं उनके खिलाफ एफआईआर। अब उसमें एफआईआर भी क्या, बेहद संगीन धाराएं लगाई गईं। 121 ए राजसत्ता के खिलाफ युद्ध छेड़ना, 124, एक सौ तिरपन ए, इस तरह की गंभीर धाराएं लगाई गईं। चार सौ निन्यानवे, पाँच सौ चार, पाँच सौ पाँच टू, ये सब आईपीसी की धाराएं उन पर लगा दी गईं। इस टीम ने दोस्तों हिंसा के लिए सरकार को जिम्मेदार ठहराया था। तो क्या माना जाए कि क्या डबल इंजन की ये वाकई एक कोशिश थी कि मणिपुर का कोई राज खुले ही ना, लोग समझे कि कुकी लड़ रहे हैं मैती से और मैतेई लड़ रहे हैं कुकी से। लोगों को यह ना समझ में आवे कि कहीं ना कहीं जो आक्रामक समूह है मणिपुर का, उसको कहीं ना कहीं से पैटर्नेज मिल रहा है। प्रशासन या तो हाथ पर हाथ धरे बैठा हुआ है या वो बिल्कुल आंख को बंद करके जो जैसा कर रहा है, डोमिनेंट सेक्शन ऑफ सोसाइटी वहां की, उसको होने दे रहा है। दोस्तों ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, ये रवांडा जैसी स्थिति है। आपने रवांडा का सुना ही होगा, और रवांडा में एक रेडियो भी काम कर रहा था, उसने जो वहां पर लूट, हत्या, बलात्कार की पूरी की पूरी जो स्थिति थी, उसमें जिस तरह कॉनाइवेंस उसका था सत्ता तंत्र से, उसका एक मिनी रूप हमने अभी देखा है मणिपुर में। अब कहा जा रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं कि साहब बंगाल में भी ऐसा हो रहा है, वहां भी हो रहा है, तो मणिपुर को क्यों पिन पॉइंट कर रहे हैं? भाई तुलना नहीं है। एनसीआरबी के जो आंकड़े आते हैं, हम सब जानते हैं कि इस देश के अनेक राज्यों में घटनाएं होती हैं, लेकिन मणिपुर 3 मई से जल रहा है। किसी एक चुनाव में कोई अगर वारदात होती है, अशोभनीय है, निंदनीय है, खारिज किया जाना चाहिए, सरकार के लिए शर्मनाक है, चाहे वो जिस जगह हो रहा हो। लेकिन किसी स्टेट में किसी अपराध के होने की तुलना मणिपुर के दो ढाई महीने से लगातार जलते रहने, इतनी बेहाल स्थिति होने, उससे नहीं की जा सकती है। ये कौन समझाए इस बात को? और जो दबाने की, डराने की कोशिश की गई है, इस पूरे मामले के रहस्य उद्घाटन को रोकने के लिए, वो अपने आप में शर्मनाक है। और अब तो मैं एक जर्नलिस्ट के तौर पे, देश के एक नागरिक के तौर पे ये कह सकता हूँ कि इंटरनेट शटडाउन निश्चित रूप से इसके पीछे एक योजना थी, और वो योजना ये योजना ये थी कि मेन स्ट्रीम मीडिया तो कुछ नहीं करेगा, लेकिन सोशल मीडिया को भी रिपोर्ट न करने दिया जाए, और उसके लिए जरूरी है कि इंटरनेट शटडाउन जरूर कर दिया जाए। दोस्तों, अब मणिपुर को लेकर भारत की संसद में, खासकर जो अपर हाउस है पार्लियामेंट का, राज्यसभा, उसमें लगातार दो दिन तक इस बात को लेकर विपक्ष में और सरकार में जद्दोजहद थी कि बहस अगर हो मणिपुर पर तो किस तरह हो। विपक्ष का कहना था कि 267 रूल 267 के तहत हो, जिसमें काम को, पार्लियामेंट के उस दिन के काम को स्थगित करके और सिर्फ इसी विषय पर बहस कराई जाती है और जरूरत पड़ने पर वोटिंग भी कराई जाती है किसी प्रस्ताव पर। लेकिन सरकार का कहना है कि नो, रूल 176 के तहत बहस कराने के लिए सरकार तैयार है। अब सवाल इस बात का है कि रूल किस रूल के तहत बहस हो, इसी में पूरे के पूरे पार्लियामेंट का कामकाज डिसरप्ट हो रहा है, सरकार तैयार नहीं हो रही है। अब आप कहते हैं कि यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट में क्यों बहस हुई, क्यों चर्चा हो गई भारत के मणिपुर की? आप कह, कह, कहेंगे अब आपकी हाउस ऑफ कॉमन्स में क्यों हो गई, अमेरिका के अखबारों में क्यों हो रही है, फ्रांस के अखबारों में क्यों हो रही है? लेकिन आप अपनी पार्लियामेंट में बहस नहीं करेंगे, आप दुनिया भर को रोकेंगे कि आप बहस भारत के बारे में क्यों कर रहे हैं। स्वयं प्रधानमंत्री जी कह चुके हैं कि देश के लिए बहुत शर्मनाक स्थिति पैदा हुई है। तो ये जो शर्मनाक परिस्थिति पैदा हुई है, क्यों नहीं पार्लियामेंट बहस करती? किस बात का डर है किसी एक प्रस्ताव से या किसी एक रूल पर, एक, एक रूल के तहत चर्चा कराने पर? आश्चर्य है दोस्तों कि प्रधानमंत्री जी ने तो बोला, चाहे जैसा बोला, लेकिन देश की राष्ट्रपति जो स्वयं महिला हैं और आदिवासी समाज से आती हैं, मणिपुर में आदिवासी औरतों पर ही हमले हो रहे हैं, उन्हीं की हत्याएँ हो रही हैं। अभी एक नई घटना सामने आई है जो आ, इंडियन एक्सप्रेस ने उजागर किया है कि इसी, इसी तरह की घटना हुई है दो महिलाओं के साथ और इसी तरह का आ, आ, वा, वाकया हुआ है और उनकी हत्या कर दी गई है। ये भी एक एफआईआर हुआ है। हालाँकि इस पर अभी जो वहाँ के बड़े पुलिस अफसर हैं उन्होंने कोई इसकी पुष्टि या इसको डिनाई नहीं किया है। तो एक ये भी पहलू है। लेकिन दोस्तों अभी तक राष्ट्रपति जी ने इस पर कोई डायरेक्शन नहीं दिया है देश को, सरकार को कुछ डायरेक्ट नहीं किया है। ये भी अचरज की बात है, इस पर भी बात की जा रही है। लेकिन एक बात जरूर कहेंगे कि गवर्नर मणिपुर की अनसुईया उइके, वह भी महिला हैं और संजोगवश वो भी आदिवासी हैं। वो बोल गई हैं, उन्होंने कमेंट किया है और उनके कमेंट को मैं समझता हूं कि बहुत गंभीरतापूर्वक लिया जाना चाहिए। उन्होंने 21 जुलाई को कहा, टेलीविजन चैनलों पर भी आया, सोशल मीडिया पर भी आया, अखबारों में भी आया। उन्होंने कहा गवर्नर उइके ने मणिपुर की कि मैंने अपने पूरे जीवन में ऐसी भयानक हिंसा कभी नहीं देखी। अगर गवर्नर मणिपुर कहती हैं कि मैंने ऐसी भयानक हिंसा अपने पूरे जीवन में कभी नहीं देखी, तो मैं समझता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री को और देश के किसी भी भारतीय जनता पार्टी के नेता को यह बात नहीं कहनी चाहिए कि दूसरे जो राज्य हैं, चाहे वो बंगाल हो, राजस्थान हो या छत्तीसगढ़ हो, वहां पर जो हो रहा है वह भी मणिपुर जैसा ही है। दोनों की तुलना नहीं करनी चाहिए। गवर्नर की इस टिप्पणी से कम से कम ये बात तो बिल्कुल साफ है, और गवर्नर स्टेट के चीफ है, सबसे बड़ी पदाधिकारी है, वो ये बात कह रही हैं। तो अनुसुईया उइके की इस टिप्पणी को मैं समझता हूं कि इस देश की जनता को, इस देश के नागरिक तंत्र को, इस देश के सरकारी तंत्र को भी गंभीरतापूर्वक लेना चाहिए और कोई politics किए बगैर इस पर इंटरवेंशन की जरूरत है। वहां के समुदायों के बीच में एकजुटता, एकता, सौहार्द बनाने की जरूरत है। साठ हजार लोग कैंपों में रह रहे हैं, ये अनुसुईया उइके ने कहा, खेती नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन दुखद यह है कि जो सत्ताधारी दल के नेता हैं, चाहे वो मणिपुर या दिल्ली, सब बहानेबाजी कर रहे हैं। एक इधर एक नई घटना सामने जरूर आई है, जिसको जिसके बारे में टिप्पणी करके मैं अपनी बात खत्म करता हूं कि जो नगा एमएलएज हैं भारतीय जनता पार्टी के या एनपीएफ के, नागा पीपुल्स फ्रंट के, मणिपुर सरकार में, मणिपुर विधानसभा में, उन्होंने जो आमतौर पे नगा अभी तक नहीं बोल रहे थे, उन्होंने कहा अभी कुकीज और जोमी का मामला है, लेकिन नगा लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है, नगा समुदाय के साथ भी ऐसा हो सकता है, इसलिए उन्होंने इसकी सिरे से खारिज किया है, इस पूरे घटनाक्रम को, इसकी निंदा की है। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।